Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, NEET 22 application form के रिगार्डिंग ये एक रिमाइंडर वीडियो है। इसमें हम application form फिल करते समय आने वाली प्रॉब्लम व उनके सॉल्यूशन के बारे में बात करेंगे। application form फिल करने की लास्ट डेट सिक्स्थ ऑफ मई 22 है, जो बिल्कुल नजदीक आ चुकी है। तो जिन कैंडिडेट्स ने अभी तक फॉर्म फिल नहीं किया है, जो NEET 22 में admission लेना चाहते हैं और अभी तक registration नहीं किया है, तो वो registration कर दें, क्योंकि लास्ट टाइम में सर्वर में काफी सारे इश्यू होते हैं। इस कारण जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी फॉर्म फिल कर दें, लास्ट डेट का वेट न करें। काफी सारे कैंडिडेट के कमेंट्स इस प्रकार से आ रहे हैं कि फॉर्म फिलिंग के दौरान उनको उनकी मिस्टेक्स हो गई हैं, तो ऐसे कैंडिडेट को टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। एनटीए द्वारा करेक्शन विंडो ओपन किया जाएगा। हालाँकि अभी इसकी डेट अनाउंस नहीं हुई है, बट फॉर्म की लास्ट डेट और होने के बाद ये करेक्शन विंडो स्टार्ट होगी और जब ये स्टार्ट होगी तब हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। एक मेन प्रॉब्लम इस बार आ रही है कि एनटीए द्वारा कैटेगरी सर्टिफिकेट भी अपलोड करवाया जा रहा है। ये सर्टिफिकेट ओबीसी, एनसीएल और ईडब्ल्यूएस के लिए ये सर्टिफिकेट फर्स्ट जनवरी 22 के बाद का होना चाहिए। एससी एसटी का तो ये पुराना सर्टिफिकेट भी मान्य है। हालाँकि इसके लिए एनटीए ने एक डिक्लेरेशन फॉर्म दे रखा है। जिन कैंडिडेट के पास ये सर्टिफिकेट फर्स्ट जनवरी 22 के बाद का नहीं है, वो ये डिक्लेरेशन दे सकते हैं कि न्यू सर्टिफिकेट हम admission के टाइम में प्रोड्यूस कर देंगे। अब काफी सारे कैंडिडेट ने फर्स्ट जनवरी 22 से पहले का ओबीसी, एनसीएल का और ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट अपलोड कर दिया है और वो बहुत टेंशन में हैं कि कहीं उनका इस कारण से फॉर्म रिजेक्ट तो नहीं हो जाएगा। लेकिन उनको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अगर आपने ओल्ड सर्टिफिकेट अपलोड कर दिया है, आपका फॉर्म रिजेक्ट नहीं होगा। आप admission के समय न्यू सर्टिफिकेट प्रोड्यूस कर सकते हैं। इस बार जो फिंगर इंप्रेशन है वो भी दोनों हाथों के अपलोड करने हैं, आ, मगर किसी किसी कैंडिडेट ने एक सिंगल थंब ही अपलोड किया है, तो करेक्शन के टाइम में वो इसका करेक्शन कर सकते हैं या फिर एनटीए मेल देकर भी आपको इसको करेक्ट करवा सकता है। तो आप के पास में मैसेज भी आ सकता है, एनटीए से मेल भी आ सकता है, नहीं तो अगर ज़रूरत रही तो एनटीए इसको करेक्शन के टाइम में भी करेक्शन करवा लेगा। इसके लिए टेंशन लेने की आवश्यकता आपको बिल्कुल भी नहीं है। किसी भी कंडीशन में आपका फॉर्म इन माइनर मिस्टेक्स के कारण रिजेक्ट नहीं होता है। फोटो को लेकर भी टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। फोटो पे नेम, डेट को लेकर, बैकग्राउंड को लेकर इस प्रकार की जो माइनर मिस्टेक्स हैं उनको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है इन सब के रिगार्डिंग।
आधार को लेकर भी काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम आ रही है, तो अगर आपको भी आधार के बारे में प्रॉब्लम आ रही है, फॉर्म सबमिट नहीं हो रहा है, तो आधार के ऑप्शन में आप नोट शेयर का ऑप्शन भी यूज़ कर सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। तो इस प्रकार से आप फॉर्म में आने वाली प्रॉब्लम का सॉर्ट आउट कर सकते हैं। फिर भी हमने ऐसा कभी देखा नहीं है कि application form में माइनर मिस्टेक के कारण किसी का admission नहीं होता है। admission के टाइम में अगर कोई इस प्रकार की मिस्टेक होती है तो उस समय एफिडेविट भी लग जाता है और ऐसी कोई प्रॉब्लम आने की संभावना नहीं है। तो आपको इसके बारे में बिल्कुल भी टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। आप अपने स्टडी पर फोकस करें, स्टडी आप कंटिन्यू करें, अच्छी स्टडी करें, अच्छे मार्क्स गेन करें ताकि आपको ए, किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं आए और NEET 22 में आपका ईजिली admission हो जाए। तो ये application form के बारे में एक रिमाइंडर वीडियो था। नई अपडेट के साथ नए वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद।